नमस्कार, Astroyogi में आपका स्वागत है। मैं हूं आचार्य आशीष डंगवाल और आज हम बात करेंगे इस वीडियो में dainik rashifal की। दर्शकों, शुरू करने से पहले खास अपील, अभी तक अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें, लाइक भी करें और अपने मित्रों को शेयर भी करें।
राशि मेष ओवरव्यू। आज आप आत्मविश्लेषण के मूड में रहेंगे। आप सोचेंगे कि आपने अभी तक जीवन में जो सफलता पाई है वो कितनी मेहनत से पाई है और भविष्य में आपको क्या करना चाहिए। इससे आपके भविष्य में अपने उद्देश्यों को प्राप्त करने में मदद मिलेगी। राशि मेष रोमांस। आज आप आकर्षण का केंद्र बने रहेंगे। आपको कई अच्छे प्रस्तावों के बीच चुनाव करने में कठिनाई की नौबत आ सकती है। पहले आपको ये कठिनाई भी अच्छी लगती थी, पर आज आप किसी को नहीं चुनना चाहते। कूटनीतिक रास्ता अपनाएं और इस नौबत से बाहर निकल लें। राशि मेष करियर। आज आपको अपने कुशल कार्य प्रदर्शन के लिए सम्मानित किया जा सकता है। इससे आपको ज्यादा मेहनत व लगन से काम करने की प्रेरणा मिलेगी, लेकिन इस प्रशंसा को अपने सिर पर न चढ़ने दें। अगर आप इसमें सफल रहे तो आपको लाभ ही होगा। संप्रेषण कला में निपुण मैनेजर भी अपने काम को पूरी कुशलता से पूरा कर पाएंगे। राशि मेष फाइनेंस। आज तो सब तरफ से खुशी का दिन है। बहुत पहले आपने जो निवेश कर रखा था उसका आज बढ़िया लाभ मिलने वाला है। कोई पुराना लेन देन जो आप भूल ही चुके थे उसका भी आज आपको लाभ मिलेगा। यह अचानक ही होगा, लेकिन इस पैसे को यूं ही खर्च मत कर दीजिएगा, बल्कि इसे बचाकर बैंक में डाल दीजिए। राशि मेष हेल्थ। आज खुशखबरी मिलने से आपकी सेहत और आपका मन खुश रहेगा। एक नया बच्चा जल्दी ही आपके परिवार में आ रहा है, जिसकी वजह से आपकी आत्मा को संतुष्टि मिलेगी। इस खुशी से आप ऐसा महसूस करेंगे जैसे कि आप संसार के सबसे ऊपरी शिखर पर पहुंच गए हैं। राशि वृष ओवरव्यू। अपनी जिंदगी के विषय में आज आप कुछ रीतिबद्ध हो जाएंगे। जहां तक इस बात का सवाल है कि आपको जिंदगी से क्या चाहिए, आप कभी-कभी खुद को बहुत उलझा हुआ पाते हैं, लेकिन आज आप अपने लक्ष्यों की ओर अपना ध्यान केंद्रित कर पाएंगे। अच्छा होगा कि आप अपनी जिंदगी के हर पहलू पर ध्यान दें और किसी भी अवसर को हाथ से न जाने दें। राशि वृष रोमांस। आज आप अपने साथी से मिलने हेतु यात्रा पर जा सकते हैं, अन्यथा दोनों ही एक साथ सैर सपाटे पर जा सकते हैं। अपने मित्रों एवं परिजनों को छोड़कर आपस में एक दूसरे के साथ समय बिताने का अवसर मिलेगा। ये एक अच्छा मौका होगा जिसके कारण आप अपनी व्यस्त दिनचर्या से बाहर निकलकर उन क्षणों को याद कर सकेंगे जब आप पहली बार अपने साथी से मिले थे।
आज की शाम प्रेम पूर्वक उत्साहपूर्वक एक साथ एक दूसरे के लिए बिताएं। राशि वृष, करियर। यदि आपने किसी नवीन नौकरी के लिए आवेदन दिया है तब आज कोई शुभ समाचार अपेक्षित है। यदि आपने आवेदन नहीं दिया है तो आज का दिन उस आवेदन को भरकर भेज देने का है। आज के दिन अपनी आजीविका को लेकर किसी न किसी नवीन योजना का श्री गणेश कीजिए। राशि वृष, फाइनेंस। नए निवेश का विचार लेकर आने वालों से सावधान रहें, खासकर उनसे तो जरूर सावधान रहें जिनकी किसी विदेशी के साथ साझेदारी है। किसी नई साझेदारी या अंतर्राष्ट्रीय साझेदारी से आज परहेज करें। विनम्रता से ऐसे प्रस्ताव को आगे के लिए टाल दें। फिर ठीक से अंदाजा लगाएं कि क्या ऐसा प्रस्ताव आपके लिए फायदेमंद है या नहीं। राशि वृष, हेल्थ। बहुत दिनों से स्वास्थ्य खराब होने के कारण आज आप अच्छा महसूस करेंगे। कम तनाव होने से ब्लड प्रेशर भी कम रहेगा, इससे आपकी सेहत को फायदा होगा। आज आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। ग्रहों की स्थिति भी आपको स्वस्थ रखने में मदद कर रही है। आप व्यायाम करना शुरू करें ताकि आपकी सेहत लंबे समय तक बरकरार रहे। राशि मिथुन, ओवरव्यू। आज आपको अपनी सूझबूझ व चतुराई को परखना होगा। कुछ लोग आपकी सीमाओं को लांघकर आपकी परेशानी का सबब बनते जा रहे हैं। आपको शांत रहते हुए उनको रोकने का प्रयास करना होगा। शांतिपूर्वक उन लोगों तक अपना संदेश पहुंचा दें। राशि मिथुन, रोमांस। आप में से कुछ लोग अपने ऑफिस में आज किसी अजनबी के आकर्षण का केंद्र बनेंगे। इतना जान लें कि वो आपसे अच्छा नहीं, क्योंकि वो आपके करियर के लिए स्थायी साबित नहीं होगा। अगर वो दूसरे विभाग का है तो उसके बारे में और ज्यादा जानकारी इकट्ठा करें। उससे बातचीत करने के लिए किसी काम का बहाना बनाया जा सकता है। राशि मिथुन, करियर। करियर में वृद्धि के लिए समय शुभ है। अगर आप पिछले कुछ समय से अपने करियर के बारे में कोई शुभ समाचार सुनने की प्रतीक्षा कर रहे थे तो अब किसी दोस्त या सहकर्मी से आपको वो शुभ समाचार मिल सकता है। अपने कान खुले रखें, क्योंकि आप इसे किसी भी कीमत पर खोना नहीं चाहेंगे। आपको पदोन्नति मिल सकती है या फिर वो नई नौकरी मिल सकती है जिसका इंतजार आपको बहुत समय से था। राशि मिथुन, फाइनेंस। आज काफी दिनों के बाद आप खरीदारी करने के लिए जाने वाले हैं। अपने मनोरंजन के लिए थोड़ा बहुत खर्च कर देना ठीक है, लेकिन सब कुछ लुटा देना ठीक नहीं है। आज आपको मनोरंजक खरीदारी और बचत दोनों का संतुलन बनाकर रखना है। राशि मिथुन, हेल्थ। अगर आप उनमें से हैं जिन्हें खाना बहुत पसंद है तो आज वो दिन है जब आप नई चीजों का आविष्कार कर सकते हैं। आज आप भाग्यवान हैं, आपकी पाचन क्रिया ठीक रहेगी, इसलिए आज आप कुछ भी खाकर मजे लूट सकते हैं। राशि कर्क, ओवरव्यू। आज घर के बहुत से कामों को लेकर आपका सर चकरा सकता है, लेकिन घर पर हो रही सारी गतिविधियां सकारात्मक ही रहेंगी, इसलिए आप अपना काम ठीक से पूरा करें।
इस समय अपनों के साथ का पूरा मजा लें, लेकिन साथ ही अपने काम को भी समय पर पूरा करने की कोशिश करें। घर और बाहर के काम में संतुलन ही आज आपका मूल मंत्र है। राशि कर्क, रोमांस। आज का दिन आपके और आपके साथी के लिए विशेष हो सकता है, जिसके फलस्वरूप आप बाहर जाकर भरपूर मनोरंजन कर सकें। घर से बाहर निकलें और जिंदगी को खुशियों से गुलजार कर लें। आज का दिन खुशियों से भरपूर है, अतः भरपूर आनंद लें, जिसके फलस्वरूप आपसी रिश्ते और अधिक मजबूत हो सकें। राशि कर्क, करियर। आज उनके लिए शुभ दिन है जो नौकरी बदलना चाहते हैं। हो सकता है कि ये विचार आपके मन में कई दिनों से आ रहा हो, लेकिन आपने सही प्रस्ताव को देखकर अपना मन पक्का बनाया हो। आपको आगे चलकर इस प्रस्ताव को स्वीकार करना चाहिए, जिससे भविष्य उज्जवल हो सके। राशि कर्क, फाइनेंस। आज आपको लगेगा कि रुपए पैसे से किसी की मदद करनी चाहिए, क्योंकि आपको पता है कि ऐसे नेक कामों का भविष्य में अच्छा फल मिलता है। आपके अपने खर्चे पूरे हो रहे हैं तो दूसरों के लिए थोड़ा बहुत करने में आपका कुछ जाता भी नहीं। आपको मन की खुशी मिल रही है, और क्या चाहिए? राशि कर्क, हेल्थ। आज आप अपने परिवार वालों के साथ सेहत की जांच के लिए जाएं। ध्यान रहे दांतों की जांच जरूर कराएं और पाचन क्रिया भी ठीक चले। आज अगर आपने ध्यान लगाकर चेकअप करा लिया तो आप भविष्य में आने वाली परेशानी से बच जाएंगे। राशि सिंह, ओवरव्यू। आज आप अपनी दिनचर्या को एक नई दिशा देंगे। अपनी हमेशा काम करने की आदत छोड़ें और अपने दोस्तों के साथ कहीं घूमने जाएं। अपने पुराने विचारों को त्याग कर नए विचारों को अपने जीवन का हिस्सा बनाएं। आज अपने आप को एक नया जीवन देने का दिन है। नए विचारों से अपने जीवन में आए बदलाव को देखकर आप खुद ही बहुत खुश होंगे। राशि सिंह, रोमांस। आज आप अपने को पार्टनर के सपनों में खोया पाएंगे। गहरे प्यार के समंदर में गोते लगाते रहेंगे। आप अपने पार्टनर के साथ इस स्थिति को हमेशा देखना चाहते हैं। आज आपके लिए ऐसा करना ठीक है, पर कल से अपने पैरों को जमीन पर टिका कर चलें। राशि सिंह, करियर। नए विचारों से काम करने के कारण आपका व्यवसाय बहुत ही अच्छा रहेगा। अपने अधिकारियों को अपना उत्साह दिखाने की कोशिश करें। कुछ को इसका प्रतिफल पदोन्नति के रूप में मिल सकता है। ये अपनी कार्यक्षमता दिखाने का सबसे अच्छा मौका है। इससे आप जो चाहें वो पा सकते हैं। राशि सिंह, फाइनेंस। घर या गाड़ी के लिए कर्ज लेना चाहते हैं तो आवेदन करने के लिए आज का दिन अच्छा है। कार खरीदने की योजना है तो आज खरीद लें, दिन अच्छा है। आपको लगेगा कि बड़ी खरीदारी से आपके जीवन स्तर में अच्छा बदलाव आया है। राशि सिंह, हेल्थ। कुछ भी गलत खाने से आज आपको पेट दर्द हो सकता है। जिस खाने का स्वाद जीभ पर रखते ही अच्छा लगता है, जरूरी नहीं है कि वो भोजन आपके शरीर के लिए भी अच्छा हो।
सही और संतुलित भोजन का आहार कर आप पाएंगे कि आपके शरीर का ऊर्जा स्रोत पहले से बढ़ रहा है और वजन घट रहा है। राशि कन्या ओवरव्यू। विद्यार्थियों को कोई खुशखबरी मिल सकती है, खास तौर से उनको जो कि अपनी परीक्षा परिणाम का इंतजार कर रहे हैं। आप शायद आश्चर्यचकित रह जाएं, लेकिन परिणाम आपकी अपेक्षा से भी अच्छा रहेगा। आप आज खूब खुशियां मनाएंगे। राशि कन्या रोमांस। आज आपको अपने पार्टनर की तरफ से बड़ा ज्यादा प्यार और गर्मजोशी मिलेगी। अपनी भावनाएं उसके साथ खुलकर बांटें, आपको भी जवाब में वही मिलेंगी। अकेले लोग किसी नए रिश्ते को बनाने की कोशिशों पर ध्यान दें, कोई ना कोई आप पर फिदा है। राशि कन्या करियर। अगर आप पैसों के लिए संघर्ष कर रहे हैं और अपनी वित्तीय स्थिति सुधारना चाहते हैं तो अपनी तनख्वाह में वृद्धि करने के लिए अपने उच्च अधिकारी से बात करने के लिए ये दिन बहुत ही अच्छा है। आपके बॉस का मूड बहुत अच्छा है, इसलिए ये बिल्कुल सही समय है। अपने बॉस से इस बारे में बात करने में बिल्कुल ना हिचकिचाएं। राशि कन्या फाइनेंस। कोई बड़ा आर्थिक फैसला लेने से पहले दो बार सोचें। किसी बड़े बुजुर्ग की सलाह बड़े काम की होगी। यदि कोई बड़ी योजना शुरू करने की सोच रहे हैं तो थोड़ा रुक जाइए, सही वक्त आने दें। अपने आर्थिक लक्ष्य को मजबूत करने के लिए आपको सही दिशा अपनाने की जरूरत है। अपना लक्ष्य तय करें और उसे पाने में दिन रात एक कर दें। आपकी सकारात्मक सोच और लगन आपको बड़ी आर्थिक सफलता दिलाएगी, जिसके आप हकदार भी हैं। राशि कन्या हेल्थ। आज आप अपने मन को पढ़ाई या किसी अन्य कार्य में व्यस्त रखेंगे ताकि आप अपना मन अपनी बीमारी से हटा सकें। आपको अब एक छुट्टी की आवश्यकता है जिसमें आप कुछ ऐसा नया करें जो आपने पहले कभी ना किया हो, परंतु हमेशा से करना चाहते हो। राशि तुला ओवरव्यू। शैक्षणिक योग्यता बढ़ाने के लिए आज का दिन बहुत शुभ है। इस दिशा में बढ़ाए गए कदम न केवल आपकी मानसिक योग्यता को बढ़ाएंगे, बल्कि आपके व्यावसायिक भविष्य के लिए भी लाभदायक सिद्ध होंगे। आज आपकी कुछ नया सीखने की चाहत अपनी चरम सीमा पर होगी। शायद विदेश जाकर पढ़ने का ध्यान आपके मन में आ जाए। अगर ऐसा कोई अवसर मिले तो उसे हाथ से न जाने दें। राशि तुला रोमांस। आप दोनों के बीच आपसी नजदीकी और जज्बात आज उफान पर हैं। आप दोनों में से कोई एक रिश्ते को गहरा बनाना चाहता है। अपनी भावनाओं को खुलकर जाहिर करें और सुनें भी। आप दोनों के रिश्ते में नई ऊंचाई आ सकती है। राशि तुला करियर। आज आप किसी कानूनी झगड़े में फंस सकते हैं, सावधान रहें। झगड़े को आराम से बिना किसी वकील की मदद से सुलझाने की कोशिश करें। अगर आपको लगता है कि आज बिना कानूनी मदद के काम नहीं चलेगा तो भी बात को ज्यादा ना बिगड़ने दें। कानूनी झगड़ों को सुलझने में बहुत समय लग जाता है। राशि तुला फाइनेंस। अगर आप व्यवसाय में हैं तो आपको कुछ ऐसे इनाम मिलने वाले हैं जिनके बारे में आपने सोचा भी नहीं था। आपको अपने सहयोगियों से कोई कीमती तोहफा भी मिल सकता है। ये भी हो सकता है कि उनकी सहायता से आपको कोई बड़ी सफलता मिल जाए और आपका फायदा हो। अपने व्यवसाय के लिए आप इसे बड़ी धरोहर समझिए। राशि तुला, हेल्थ। नियमित रूप से योग और ध्यान करने से आपके चेहरे पर फिर से हंसी लौट आएगी। योग करने से आप फिर से ऊर्जावान ही नहीं होंगे, बल्कि आपके अंदर आत्मविश्वास भी बढ़ेगा। योग करने से बढ़ते तनाव पर रोकथाम के साथ साथ गुस्सा भी कम होता है। ध्यान रहे, आप रोज योग करें ताकि आप फिर से ऊर्जावान हो जाएं। राशि वृश्चिक, ओवरव्यू। किसी प्रियजन के साथ आपके रिश्तों में खटास आ सकती है। आप जल्द ही बातों को सुलझाना चाहते हैं, लेकिन आपकी संतुष्टि के अनुसार ऐसा नहीं हो पा रहा है। शायद उसे थोड़ा और समय चाहिए। उसको थोड़ा और समय दें, लेकिन बातचीत भी जारी रखें। पूरी समझदारी से ही इस समस्या का हल निकल सकता है। राशि वृश्चिक, रोमांस। आज आपके किसी रोचक और आकर्षक व्यक्ति से मिलने के आसार हैं। मौका हाथ से न जाने दें। अपनी भावनाओं को अभिव्यक्त करने के लिए आपको साहस जुटाना होगा, पर अंततः मिली सफलता आपकी जिंदगी बदल कर रख देगी। राशि वृश्चिक, करियर। यदि आप अपने आप को कार्य के सही प्रवाह में डालना चाहते हैं, तब सहकर्मियों से हाथ मिलाकर चलना जरूरी है। अपने जैसे विचार रखने वाले लोगों के साथ मिलकर आप अपनी प्रतिभा का पूरा प्रदर्शन कर पाएंगे। इससे आपको नए विचार और नई तकनीक अपनाने में आसानी होगी। राशि वृश्चिक, फाइनेंस। आप अपनी कमाई को पूरा करने पर थोड़ा ध्यान दें। पिछले दिनों आपने खुला खर्च किया, कमाई तो गई, इसलिए आज सतर्क हो जाइए। पाई पाई सोच समझ कर खर्च करें। जो चीज जरूरी नहीं उसे कतई ना लें। राशि वृश्चिक, हेल्थ। आज आपको सेहत के प्रति सतर्कता और सावधानी बरतनी होगी। ज्यादा खाना खाने से हो सकता है आपको जिम जाना पड़ जाए। आपको दिन भर के स्नैक्स पर नियंत्रण रखना होगा। राशि धनु, ओवरव्यू। आज आपको लगेगा कि आप दूसरों के बुरे व्यवहार से दुखी हैं। आपको पूरी कोशिश करनी चाहिए कि आप बेकार में किसी की बातों में न पड़ें और अपनी जिम्मेदारियां बखूबी निभाते रहें। परिस्थिति को काबू में रखने के लिए आप दूसरों के व्यवहार को तो काबू में नहीं रख सकते, लेकिन अपने व्यवहार को काबू में रखना तो आपके वश में है। राशि धनु, रोमांस। आज आपके प्यार की जिंदगी शुरू हो सकती है। आप अपने सपनों के सौदागर से मिल सकते हैं। एक दूसरे का साथ दोनों को जज्बाती बनाएगा और बातचीत के जरिए दोनों के प्यार की नींव डलेगी।
शुरू शुरू में आपसी विश्वास बढ़ाना रिश्ते के लिए फायदेमंद रहेगा। राशि धनु, करियर। काम के क्षेत्र में आपके पास बहुत से विकल्प हैं, जिनमें से कुछ सुरक्षित हैं और कुछ में खतरा भी है। अब आपको ये निर्णय लेना है कि आपको क्या करना है। सभी विकल्पों पर ठीक से विचार करके उनकी अच्छाइयों व बुराइयों को ध्यान से समझने की कोशिश करें। अगर आप जवान हैं तो कितना भी बड़ा खतरा झेल सकते हैं। राशि धनु, फाइनेंस। अंतर्राष्ट्रीय लेन देन और अंतर्राष्ट्रीय बाजार से जुड़े व्यवसायियों के लिए आज लाभकारी दिन है। इस मौके का फायदा उठाएं और जहां तक संभव हो अपना व्यापार बढ़ाएं। राशि धनु, हेल्थ। आज आप अपने शारीरिक स्वास्थ्य पर न ध्यान लगाकर अपने मानसिक सुधार पर ध्यान देंगे। आज आप परेशान रहेंगे और आत्मविश्वास भी कम रहेगा। अगर आप किसी परेशानी से जूझ रहे हैं तो उसे खत्म करने का समय आ गया है। आपका मूड गंभीर तो नहीं रहेगा, मगर इससे दूसरे प्रभावित होंगे। इसलिए आप आज कुछ समय निकालकर इसका कारण जानने की कोशिश करें। राशि मकर, ओवरव्यू। जहां तक कीमती सामान की बात है तो आपको सतर्क रहना होगा, क्योंकि आज कुछ कीमती वस्तु खोने के संकेत हैं। अच्छा होगा कि आप अपना मानसिक संतुलन बनाए रखें और अपने सामान को सुरक्षित रखें। राशि मकर, रोमांस। आज का दिन आपके लिए बहार लाएगा। आपकी हाजिर जवाबी हर एक को खुश करेगी। हर एक व्यक्ति आपके आकर्षण में आता नजर आएगा और आप खुद को किसी की ओर आकर्षित होता पाएंगे। आज का दिन आपके नए रिश्ते के लिए बहुत अच्छा है। राशि मकर, करियर। आज पूरी मेहनत से अपना काम करने की कोशिश करें, क्योंकि आप पर आपके बॉस की नजर है। अगर आप सेल से संबंध रखते हैं तो हो सकता है आज आपको अपने लक्ष्य को प्राप्त करने में कठिनाई हो। अपने काम पर अपना ध्यान केंद्रित रखें और ये बात बताने की कोशिश करें कि आप अपनी तरफ से पूरी मेहनत कर रहे हैं। राशि मकर, फाइनेंस। आज आपको जमीन जायदाद, व्यावसायिक प्रतिष्ठान आदि खरीदने से लाभ हो सकता है, क्योंकि इस प्रकार का खरीदने बेचने का चलन आजकल व्यवहारिक हो गया है। इस प्रकार के व्यवसाय में अचानक लाभ होने की संभावना बन सकती है। यदि आपके पास ऐसी किसी संपत्ति को खरीदने का अवसर आ रहा है तो आप उसे जल्दी खरीद लें। आज आप लंबे अरसे से जमीन जायदाद, भवन जैसी अचल संपत्ति का विज्ञापन देख रहे हों तो देर ना करें, उसे जल्दी खरीद लें। राशि मकर, हेल्थ। आप किसी बुरे सपने के कारण दिन भर परेशान रहेंगे। आपको पता है कि नींद और अच्छा खाना आपके लिए आवश्यक हैं। इससे हमें ऊर्जा मिलती है और हम खुश रहते हैं। आपको आराम करने के लिए योग और ध्यान का इस्तेमाल करना चाहिए। राशि कुंभ, ओवरव्यू। लंबे समय से लटका हुआ कोई कानूनी मुद्दा आज आपके हक में रहेगा। ये मुद्दा आपको बहुत परेशान कर रहा था।
अब आपकी सारी परेशानियां हल हो जाएंगी और जिंदगी सामान्य रूप से चलने लगेगी। अब आप मानसिक व भावनात्मक रूप से आगे बढ़ सकते हैं। राशि कुंभ, रोमांस। आज आप अपने किसी सहकर्मी की ओर जज्बाती होते हुए महसूस कर सकते हैं। ये जज्बात दूसरी ओर भी हो सकता है, इसलिए रिश्ते के बढ़ने की संभावना है। अपनी अभिरुचि को खुलकर बताएं। पूरी संभावना है कि अनुकूल उत्तर मिलेगा। राशि कुंभ, करियर। इस समय बॉस आपके हक में दिख रहे हैं। आपका काम और व्यवहार सभी की नजर में है। ये आपके करियर में शुभ समय की शुरुआत है। अगर आप ऐसे ही चलते रहे तो आपको भविष्य में भी लाभ ही होगा। राशि कुंभ, फाइनेंस। कहीं दूर से आर्थिक फायदे की उम्मीद कर सकते हैं। विदेशी निवेश से आज फायदे के संकेत हैं। यदि आप विदेश में अपना व्यापार बढ़ाना चाह रहे हैं तो यह सही वक्त है। आप विदेशी पार्टियों से संपर्क बढ़ाइए, आज इससे फायदे दिखेंगे। राशि कुंभ, हेल्थ। आज आप कुछ परेशान रहेंगे। आपकी सोच आपको ज्यादा परेशानी में डाल सकती है। यह जब भी हो तो ध्यान रखें कि यह विचार अल्प समय के लिए हैं, इसलिए इन पर ध्यान न दें। अगर आप ऐसा करने में सक्षम नहीं हैं तो आप परेशान हो सकते हैं और आपके सामाजिक जीवन पर भी प्रभाव पड़ सकता है। राशि मीन, ओवरव्यू। आज का दिन आत्मनिर्भरता का दिन है। ध्यान रहे कि आज आप अपने सभी महत्वपूर्ण कामों को खुद ही पूरा करें। अगर आज आप अपना काम किसी और पर छोड़ देंगे तो निराशा ही हाथ लगेगी, और अगर आपको किसी और से काम कराना भी पड़े तो अंत में उसे एक बार ध्यान से देख जरूर लें ताकि बाद में कोई परेशानी ना हो। राशि मीन, रोमांस। आज आप प्रेम की पवित्र व विशेष भावना महसूस करेंगे। ये आपको एक दुनिया में ले जाकर आपके जीवन में नई भावनाएं व उत्तेजना भर देगा। आप महसूस करेंगे कि पहली बार प्रेम होने पर हैरानी व उत्सुकता के भाव हावी होते हैं। राशि मीन, करियर। आज आपको व्यावसायिक सफलता मिलेगी। विदेशी संबंधों से लाभ संभावित है। अगर अपने काम से संबंधित विदेश में आप किन्हीं लोगों को जानते हों तो देखें कि उन लोगों के द्वारा आपको कौन से व्यावसायिक अवसर मिल सकते हैं। अगर आपको कोई अवसर मिले तो उसके बारे में सोच विचार जरूर करें, क्योंकि इससे आपको सफलता मिल सकती है। राशि मीन, फाइनेंस। अगर आप जमीन जायदाद से जुड़े किसी सरकारी मामले में फंसे हुए हैं तो आज आपको कोई शुभ समाचार प्राप्त हो सकता है। आज आपको किसी लंबे अरसे से चले आ रहे विवाद से छुटकारा मिल सकता है। इस सफलता से आपको निश्चित रूप से शांति मिलेगी, परंतु आप इसे पूर्ण जीत ना समझें और तब तक प्रयत्न करते रहें जब तक कि यह मसला पूर्ण रूप से ठीक ना हो जाए। राशि मीन, हेल्थ। आज आप अपनी स्वास्थ्य संबंधी क्रियाओं पर ध्यान देंगे।
आज आप योग और ध्यान के बारे में सोचेंगे जिससे आपका मानसिक स्तर सुधरेगा। आज आप ताज़ा खाना खाने पर ध्यान देंगे ताकि आप संतुलित आहार ले सकें। आप अपने मित्रों के साथ अच्छा समय व्यतीत करेंगे ताकि आपका मूड अच्छा बना रहे। आज आप जीवन के हर स्तर पर अच्छा महसूस करेंगे।